विवा होया पाटी हर प्रकार के स्वण आभूशनों की करे खरीदारी मिलेगा सुप सम्रिधी और आनंद रूप अलंकार ज्वेलर्स के सब सौ प्रिदिशत हॉल्मा गोल्ड ज्वेलरी का एक माद्र संस्थान रूप अलंकार ज्वेलर्स में रोट गड़वा बरवाडी से आनंद कुमार की रिपोर्ट भारत में हर्तालिका तीज का तेवहार मुखी रूप से राजस्थान, मध्यप्रदेश, हर्याना और उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है हर्तालिका तीज को हर्याली तीज और कजरी तीज भी कहा जाता है भारतिय हिंदू महिलाएं अपने सुहाग की कामना के लिए हरतालिका तीज का वरत रखती है हर साल हरतालिका तीज का पर्व गनेश शतुर्थी से एक दिन पहले आता है हरतालिका तीज का संबंध माता पारवती से जोड़ा हुआ है प्राचिन समय में पार्वती के पिता हिमाले ने पार्वती का विवा भगवान विश्णु से करने का वादा किया था देवी पार्वती ने अपनी सहलियों से खुद का अपहरन करने को कहा जिसके बाद हुआ उन्हें जंगल में ले गई क्यूंकि पारवती शिव से विवाह करना चाहती थी जिसके लिए उन्होंने तपस्या की और शिव कई अराधना में लीन हो गई शिव पारवती की तपस्या से प्रशन हुए और शिव ने पारवती से विवाह करने का वरदान दिया तब पारवती ने कहा कि जो भी स्त्री अपने पति की लंबी उम्र के लिए हरतालिका तीज का वरत रखेंगी उसे सिव परिवार का आशिरवाद मिलेगा ऐसे ही बरवाडी प्रखन में अनेको मंदीर धार्मी कस्थल और अपने अपने घरों में सुहागी निस्त्री अपने पती की लंबी उम्र के लिए तीज पर्व मनाए